आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो स्टूडेंट्स, यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन है आयरन तीन आयरन दो की अपेक्षा अधिक अनुचुंबकीय है। तो हमें बताना है कि यहाँ पर आयरन जो थर्ड है वो आयरन सेकंड की अपेक्षा अधिक अनुचुंबकीय होता है, रीजन सहित। ठीक है, तो उससे पहले हम समझेंगे आयरन थर्ड और आयरन सेकंड होता क्या है। ठीक है, आयरन जो होता है इसे हम Fe से प्रदर्शित करते हैं और इसका परमाणु क्रमांक कितना होता है, जेड इक्वल्स टू छब्बीस। ठीक, ये तो नॉर्मल बात हो गई। अब आयरन सेकंड, आयरन सेकंड का मतलब होता है आयरन जो टू प्लस है वो ये हुआ, ठीक है, टू प्लस मतलब इसमें से दो इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, तो जेड बराबर यहाँ कितना हो जाएगा, चौबीस। इसी तरह आयरन थ्री, थर्ड क्या है, थ्री प्लस, थ्री प्लस से क्या मतलब है, यहाँ तीन इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं तो जेड बराबर क्या हो गया, तेईस। ठीक है, तो हमें इससे क्या पता चलता है कि आयरन का जो सामान्य परमाणु क्रमांक छब्बीस होता है उससे दो इलेक्ट्रॉन निकाल दिए गए, जो कि क्या बना था, आयरन सेकंड। तो दो इलेक्ट्रॉन निकल जाने पर, सेकंड का मतलब ये है दो इलेक्ट्रॉन निकल जाने पर जेड बराबर चौबीस हो गया। इसी तरह तीन इलेक्ट्रॉन निकल जाने पर जेड बराबर तेईस हो गया। ठीक है, अब हम बनाएंगे इनके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास और पता लगाएंगे अनुचुंबकीय क्यों है ये। तो अनुचुंबकीय को भी जान लेते हैं एक बार, अनुचुंबकीय क्या होता है। ठीक है, अनुचुंबकीय देखो जो हमारे डी ब्लॉक होते हैं, डी ब्लॉक के संक्रमण तत्व होते हैं, इनमें अनुचुंबकीय यौगिक बनाने की प्रवृत्ति होती है। क्यों? क्योंकि जो इनके डी ब्लॉक होते हैं, डी ब्लॉक ऑर्बिटल होते हैं, D block orbital, D block आंशिक रूप से रूप से भरे होते हैं, भरे होते हैं, तो उसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं। ठीक है, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं। अयुग्मित इलेक्ट्रॉन जब होंगे तो अनुचुंबकीय जो हमारा गुण है वो प्रदर्शित होगा, अनुचुंबकीय गुण। ठीक है, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन इज इक्वल्स टू अनुचुंबकीय गुण, ये ठीक है, जहां पर अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होंगे वो हमारा अनुचुंबकीय पदार्थ, अनुचुंबकीय यौगिक कहलाएगा। और ये जो लक्षण है अनुचुंबकीय लक्षण, ये डी ब्लॉक के संक्रमण तत्वों में अत्यधिक पाया जाता है। अब बात करते हैं अपने क्वेश्चन की। आयरन सेकंड का, पहले आयरन थर्ड का हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनाएंगे। क्या करेंगे, आयरन थ्री प्लस, इसकी जेड बराबर कितना है, तेईस को लेकर। तो जब हम इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनाएंगे तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास किस, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास किस तरह बनेगा, देखिए एफ थ्री प्लस का, तो यहाँ पर हम बनाएंगे one S two, Two S two two P six, three S two, three P six और थ्री डी फाइव। अब आप इन्हें काउंट करेंगे तो देखिए छः चार दस, दो बारह, छः अट्ठारह अठारह पाँच तेईस, ठीक है। अब हम डी ब्लॉक को लेते हैं, इसमें हम लेंगे डी ब्लॉक को क्योंकि डी ऑर्बिटल्स के इलेक्ट्रॉनों का वितरण कराएंगे हम। तो डी के उपकोषों में, डी के उपकोषों की संख्या कितनी होती है? पाँच, दो तीन चार पाँच, ठीक है। अब इसमें इलेक्ट्रॉन्स रखेंगे तो पांचों इलेक्ट्रॉन्स एक एक करके इस प्रकार भरेंगे। तो यहाँ पर देखो सारे ही इलेक्ट्रॉन कितने हैं, कैसे हैं? अनपेयर हैं, मतलब अयुग्मित हैं, अयुग्मित हैं सारे ही, ठीक है। अब इसे यहीं पर छोड़ देते हैं। अब आते हैं हम अपना F E three, F E two plus पर, एफ ई टू प्लस पर इसमें से दो इलेक्ट्रॉन निकल गए तो जेड बराबर कितना हो जाएगा? चौबीस, ठीक है। अब इसका भी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनाते हैं। इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा one S two, two S two, two P six, three S two, three P six और थ्री डी सिक्स, ठीक। इसके डी ब्लॉक का बनाते हैं इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, ये वितरण कक्ष, तो क्या होगा? इनके वितरण कोषों में संख्या होती है पाँच, ठीक, एक दो तीन चार, तो ये हो गए पाँच। इनमें इलेक्ट्रॉन्स भरेंगे एक दो तीन चार पाँच। अब छः इलेक्ट्रॉन है तो छठा इलेक्ट्रॉन यहाँ पर बढ़ेगा, वो भी अब डाउनवर्ड एरो में, ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन। तो ये युग्मित इलेक्ट्रॉन है, इसमें कितने अयुग्मित हैं? चार, इसमें चार अयुग्मित हैं, ठीक है, और इसमें पांच अयुग्मित। तो कौन सा ज़्यादा अनुचुंबकीय होगा, पांच अयुग्मित वाला या चार अयुग्मित वाला? जाहिर सी बात है जब अयुग्मित लक्षण ही अनुचुंबकीय दर्शाता है तो जितने अयुग्मित बढ़ेंगे इलेक्ट्रॉन उतना ही अनुचुंबकीय लक्षण और बढ़ेगा। तो यहाँ पर हम क्या कह सकते हैं, एफ ई थ्री प्लस जो होगा, F E, F E third F E two से, से ज़्यादा अनुचुंबकीय होगा, ठीक है, अनुचुंबकीय होगा, ठीक, ये तो ये हमारा आंसर हो गया। यहाँ पर चार अयुग्मित है और यहाँ पर पांच अयुग्मित है, ये ज़्यादा अनुचुंबकीय होगा, अनुचुंबकीय होगा, ठीक है, यही हमारा आंसर होता है। ये जैसा कि इसमें पूछा था आयरन तीन आयरन दो की अपेक्षा अधिक अनुचुंबकीय होगा, तो आयरन तीन आयरन दो की अपेक्षा ज़्यादा, आयरन तीन आयरन दो से ज़्यादा अनुचुंबकीय होगा। तो यही हमारा आंसर है। आशा करती हूँ ये आंसर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।